नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गलवान घाटी में हुए हिंसक झड़प के बाद से भारत और चीन के बीच तनाव चरम पर है। कई स्तर की वार्ताओं के बाद भी मामला शांत नहीं हुआ है। बता दें कि चीन ने वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अपनी सैनिकों की तादाद बढ़ानी शुरू कर दी है। इस बीच भारत ने भी अपना अग्रिम चौकियों पर सेना की संख्या बढ़ाई है। साथ ही ऊंचाई वाले पोस्ट पर भी भारतीय सेना के जवान मुस्तैद से तैनात हैं, जिससे चीन खेमे में खलबली मची हुई है। किसानों के दो लाख तक का कृषि कर्ज माफ किया जाएगा, मंत्री उरांव। दो दिवसीय दौरे पर बेरमो आए वित्त मंत्री डॉक्टर उरांव ने ऐलान किया है कि राज्य के किसानों का दो लाख तक का कृषि कर्ज माफ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि किसी का पच्चीस हजार है तो किसी का साठ हजार रुपये तक का कर्ज है। ऐसे में हिसाब बैठाया जा रहा है। किसानों के आंकड़े तैयार होते ही कर्ज माफी की घोषणा कर दी जाएगी। सीबीएसई टेंथ ट्वेल्थ की कंपार्टमेंट परीक्षा 22 से। सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं कक्षा की कंपार्टमेंट परीक्षा की तिथि जारी कर दी है। दोनों कंपार्टमेंट परीक्षाएं 22 सितंबर से शुरू होगी। बता दें कि दसवीं की परीक्षा 28 सितंबर जबकि बारहवीं की परीक्षा 30 सितंबर को खत्म होगी। इसके लिए रांची में दो परीक्षा सेंटर बनाए गए हैं। एक सेंटर गुरु नानक स्कूल में जबकि दूसरी सेंटर अभी घोषित नहीं की गई है। आपको बता दें कि परीक्षाएं सुबह साढ़े दस बजे से लेकर डेढ़ बजे तक होगी। छात्रों को उत्तर पुस्तिका दस बजकर पंद्रह मिनट तक दे दी जाएगी। झारखंड में एक हजार चौदह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से सात, चतरा से दो, देवघर बारह, धनबाद अड़सठ, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ पंद्रह, गढ़वा चौबीस, गिरिडीह चौबीस, गोड्डा तेरह, गुमला चौबीस, हजारीबाग छत्तीस, जामताड़ा दस, खूंटी बारह, कोडरमा छब्बीस, लातेहार अठारह, लोहरदगा पंद्रह, पाकुड़ दस, पलामू पच्चीस, रामगढ़ सोलह, रांची तीन सौ निन्यानवे, साहिबगंज छः, सरायकेला इकसठ, सिमडेगा तैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम से छियालीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या इकसठ हजार चार सौ चौहत्तर है, जबकि छियालीस हजार पाँच सौ तिरासी लोग स्वस्थ हुए और पाँच सौ पचपन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अड़तालीस लाख पैंतालीस हजार तीन है, जबकि सैंतीस लाख सतहत्तर हजार चौवालीस लोग स्वस्थ हुए और उनासी हजार सात सौ चौवन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तिरानवे हजार दो सौ पंद्रह मिले हैं, जबकि सतहत्तर हजार सात सौ छियालीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में रविवार को ग्यारह की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से छह, गोड्डा से दो, धनबाद से एक, पश्चिमी सिंहभूम से दो सम्मिलित हैं। रविवार को पंद्रह सौ नौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची चौंतीस सौ छियासठ, पूर्वी सिंहभूम तीन हजार पैंसठ, रामगढ़ नौ सौ उनचास, धनबाद नौ सौ दो, हजारीबाग सात सौ छियालीस, सरायकेला छः सौ छियानवे, कोडरमा छः सौ आठ, बोकारो चार सौ सैंतालीस, गुमला चार सौ इकतीस, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ नब्बे, गिरिडीह तीन सौ अंठावन, सिमडेगा तीन सौ छब्बीस, खूंटी दो सौ अड़सठ, चतरा दो सौ पचास, लातेहार दो सौ सत्ताईस, देवघर दो सौ नौ, दुमका दो सौ चार, साहिबगंज एक सौ चौरासी, गढ़वा एक सौ तैंतीस, पलामू एक सौ तैंतीस, लोहरदगा एक सौ चौबीस, गोड्डा अंठानवे, पाकुड़ छिहत्तर, जामताड़ा छियालीस मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
स्कूल फीस जमा करने के लिए दिशा निर्देश में संशोधन करेगी सरकार। सरकार स्कूल फीस जमा करने से संबंधित जून में जारी अपने दिशा निर्देश में संशोधन करेगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने यह बात शनिवार को स्कूल के प्रधानाध्यापकों से कही है। बता दें कि सीएम से सभी प्रधानाध्यापकों ने मुलाकात करके अवगत कराया कि कोरोना संक्रमण की वजह से स्कूलों में विद्यार्थियों की पढ़ाई बाधित है, लेकिन उन्हें लगातार ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है ताकि पाठ्यक्रम से अवगत कराया जा सके। वहीं प्रबंधकों ने कहा कि खर्च में किसी तरह का बदलाव नहीं हुआ है। सीएम को बताया गया कि शिक्षक व कर्मियों का वेतन, बस किराया, अन्य खर्च का वाहन प्रबंधन कर रहा है। लातेहार के महुआडांड़ बीईओ के खिलाफ सड़क पर उतरे शिक्षक। लातेहार जिला अंतर्गत महुआडांड़ प्रखंड के प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी राजीव रंजन ठाकुर के खिलाफ शिक्षकों का सब्र का बंध टूट गया है। रविवार को सभी शिक्षक सड़क पर उतर गए। बता दें कि शिक्षकों का आरोप है कि बीईओ द्वारा अपमानित किया जाता है। इसके अलावा आर्थिक और मानसिक तौर पर प्रताड़ित भी किया जाता है। इस मामले को लेकर पहले भी डीसी को प्रखंड के शिक्षकों ने आवेदन देकर मामले की जांच करने का अनुरोध किया था। बाबूलाल मरांडी के मामले में अब देर नहीं, स्पीकर। बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष की मान्यता देने के मामले में कहा कि अधिक समय नहीं लिया जाएगा। श्री मरांडी को प्रतिपक्ष के नेता की मान्यता देने की सुनवाई चल रही है। सभी नियम कानून को ध्यान में रखकर संविधान के दायरे में निर्णय लिया जाएगा। बता दें कि स्पीकर ने कहा कि दबाव में कोई निर्णय नहीं लिया जाएगा। 18 सितंबर से पाँच दिवसीय विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है। कोरोना को देखते हुए सभी तैयारियां की जा रही है। झामुमो की सरकार विकास विरोधी नहीं है। 50 प्रतिशत तक कटौती की गई सिलेबस। राज्य के सरकारी विद्यालयों के पाठ्यक्रम में कटौती को लेकर कमेटी ने अपना प्रस्ताव शिक्षा विभाग को सौंप दिया है। बता दें कि अध्यक्ष में गठित तेरह सदस्यीय कमेटी ने सिलेबस कटौती का ड्राफ्ट फाइनल कर दिया है। सिलेबस में पचास फीसदी तक की कटौती की गई है। विभागीय स्तर पर अगले सप्ताह इसे स्वीकृति मिल जाने की संभावना है। आपको बता दें कि स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग द्वारा स्वीकृति मिल जाने के बाद सिलेबस अगले सप्ताह तक जारी कर दिया जाएगा। सहायक पुलिसकर्मियों का मांग जायज, बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने रविवार को मोराबादी मैदान पहुंचे और धरना पर बैठे सहायक पुलिसकर्मियों से बातचीत की। उन्होंने उनकी मांगों को जायज ठहराते हुए कहा कि विधानसभा सत्र में इस विषय को उठाएंगे। सरकार से मांग की है कि सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों पर ध्यान देते हुए उन्हें अस्थायी किया जाए। पूर्व सीएम ने कहा कि आगामी विधानसभा सत्र के दौरान सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों को उठाया जाएगा। अपनी मांगों को लेकर रांची आ रहे सहायक पुलिसकर्मियों को रास्ते में बसें से उतार देने पर सरकार का अमानवीय चेहरा है। ऐसा करने वाले अधिकारियों को सरकार अविलंब बर्खास्त करे।
विधानसभा परिसर में जांच शिविर 14 से 18 सितंबर के बीच। झारखंड विधानसभा के सचिवालय परिसर में 14 से 18 सितंबर के दौरान संक्रमण जांच शिविर लगाया जाएगा। विधानसभा का तीसरा मानसून सत्र 18 से 22 सितंबर के बीच आयोजित किया जाना है। सत्र में सम्मिलित होने वाले मंत्रियों, विधायकों और सचिवालय के पदाधिकारियों और कर्मियों के साथ पत्रकारों की भी जांच कराना होगा। बीएड में एडमिशन अब स्नातक के अंक के आधार पर। राज्य में इस साल 127 बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन तो लिए जाएंगे, लेकिन प्रवेश परीक्षा नहीं होगी। बता दें कि छात्र छात्राओं का चयन स्नातक के अंक के आधार पर किया जाएगा। मुख्यमंत्री hemant Soren के निर्देश के बाद उच्च तकनीकी शिक्षा और कौशल विकास विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। सरकारी स्कूली बच्चों को सितंबर का मिलेगा मिड डे मील। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों को सितंबर महीना का मिड डे मील का अनाज और कुकिंग कास्ट की राशि दी जाएगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग के सचिव राहुल शर्मा ने निर्देश जारी कर दिया है। बता दें कि सितंबर महीना के लिए पहली से आठवीं के छात्र छात्राओं को 25 दिनों का राशन और राशि को भुगतान भी किया जाएगा। इसमें पहली से पाँचवीं तक के बच्चों को 100 ग्राम प्रतिदिन की दर से अढ़ाई किलो चावल के साथ कुकिंग कास्ट एक सौ चौबीस रुपया, साथ ही आठ दिन के अंडा फल के लिए अड़तालीस रुपये अलग से दिए जाएंगे। झारखंड के 10 जिलों में बुधवार को चलेगा विशेष जांच अभियान। राज्य के 10 जिलों में बुधवार को विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा, जिसके तहत 10 जिलों में एक लाख रैपिड एंटीजन टेस्ट किए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें कि इसमें से पूर्वी सिंहभूम, रांची, धनबाद, कोडरमा, रामगढ़, सरायकेला, हजारीबाग, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम, देवघर व सिमडेगा जिला सम्मिलित हैं, जिसमें पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा पंद्रह हज़ार, वहीं रांची में पंद्रह हज़ार, धनबाद में पंद्रह हज़ार, कोडरमा में पचहत्तर सौ लक्ष्य निर्धारित है। झारखंड के सभी घरों में 2024 तक पाइपलाइन से होगी जल आपूर्ति। मंत्री पेयजल व स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक राज्य के सभी घरों में पाइपलाइन से पेयजल आपूर्ति की जाएगी। दुमका में शनिवार को पत्रकारों के साथ बातचीत में मंत्री ने बताया कि लोगों को स्वच्छ जल उपलब्ध कराना हमारा लक्ष्य है। हर पंचायत में पांच नए चापाकल लगाने की योजना इस साल के अंत तक पूरे राज्य में एक साथ शुरू की जाएगी। श्रम मंत्री ने गरीबों के बीच मास्क और वस्त्र का वितरण किया। राज्य के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने रविवार को प्रतापपुर प्रखंड के हुमाजांग पंचायत के लिप्ता गांव में गरीब महिला पुरुष के बीच साड़ी व शर्ट पैंट का वितरण किया। उन्होंने लोगों के बीच मास्क का भी वितरण किया। बता दें कि मंत्री ने कहा कि प्रदेश में वैश्विक महामारी कोरोना के प्रकोप के कारण विकास योजनाओं पर ब्रेक लग गया है। लॉकडाउन समाप्त होते ही राज्य में न सिर्फ रोजगार का संख्या बढ़ेगी, बल्कि गांव से लेकर शहर तक नली गली व विकास का जाल बिछाया जाएगा।
दरभंगा सिकंदराबाद एक्सप्रेस का परिचालन शुरू। दरभंगा से चलकर सिकंदराबाद जाने वाली ट्रेन दरभंगा सिकंदराबाद एक्सप्रेस के सभी टिकट बुक किए गए हैं। सिकंदराबाद से चलकर दरभंगा जाने वाली ट्रेन भी रवाना हो चुकी है। बता दें कि यह ट्रेन रविवार की रात दस बजकर चालीस मिनट रांची रेलवे स्टेशन पहुँची। रांची रेलवे स्टेशन पर रेलवे टास्क को अलर्ट कर दिया गया। रेलवे स्टेशन पर जो भी यात्री आए उन्हें थर्मल स्क्रीनिंग और सैनिटाइज करने के बाद ही ट्रेन पर चढ़ने दिया जाएगा। झारखंड लैंड म्यूटेशन बिल वापस ले सरकार Marandi. Jharkhand land mutation bill 2020 को राज्य विरोधी बिल बताते हुए भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सरकार ने चुपके चुपके Jharkhand land mutation bill cabinet के पास कराकर राज्य की जनता के साथ धोखा किया है। मरांडी ने रविवार को संवाददाता सम्मेलन में इस बिल को काला कानून करार देते हुए कहा कि सरकार भू माफिया के लिए यह बिल लेकर आ रही है। उन्होंने आशंका जताया है कि विधानसभा के मानसून सत्र में सरकार इस बिल को वापस कराकर कानून बनाने का प्रयास करेगी। दसवीं में अंठानवे प्रतिशत अंक लाने वाले छात्र की दोनों किडनी खराब, सीएम और सोनू सूद ने हाथ बढ़ाया। इसी साल मैट्रिक की परीक्षा में संतानवे दशमलव आठ प्रतिशत अंक लाकर अपने माता पिता का नाम रोशन करने वाले 16 वर्षीय निकित निश्चल की दोनों किडनी खराब हो चुकी है। बता दें कि इस मेधावी छात्र के इलाज में आ रही दिक्कतों व आर्थिक परेशानी की जानकारी मिलने पर राज्य के मुख्यमंत्री hemant Soren ने रिम्स के अधीक्षक को उचित इलाज कराने का निर्देश दिया। उधर ट्वीट पर बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद ने भी निकित के बारे में जानकारी मांगी है। पलामू में अवैध अस्पतालों पर छापेमारी, चार अस्पताल seal. Palamu civil surgeon doctor John F Kennedy के नेतृत्व में छतरपुर के विभिन्न अस्पतालों में छापेमारी की गई। इस कार्रवाई में चार अस्पतालों को सील कर दिया गया है, जबकि सील किए गए अस्पतालों से दस लोगों को हिरासत में भी ले लिया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में रोजगार की अपार संभावनाएँ, लुइस मरांडी। अखिल भारतीय राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघ झारखंड के तत्वावधान में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में उच्च शिक्षा विषय पर राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया। वेबिनार झारखंड प्रांत एबीआरएसएम अध्यक्ष डॉक्टर प्रदीप सिंह की अध्यक्षता में आयोजित हुई। वेबिनार को संबोधित करते हुए पूर्व मंत्री डॉक्टर लुइस मरांडी ने कहा कि पूर्व की शिक्षा नीति बेरोजगारी की फौज तैयार कर रही थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में रोजगार की अपार संभावनाएं मिलेगी। लालू यादव से मुलाकात के बाद राजनीतिक बयान देकर सीएम ने जेल मैनुअल का उल्लंघन किया, बीजेपी। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि मुख्यमंत्री hemant Soren ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद के साथ एक घंटा चालीस मिनट तक मुलाकात किया। प्रतुल ने रविवार को कहा कि जेल आईजी ने अपने 31 अगस्त के लिखे पत्र में स्पष्ट किया था कि मुलाकातियों के द्वारा कोई भी राजनीतिक बयानबाजी करना जेल मैनुअल का उल्लंघन है।
धनबाद में 15 सितंबर से हर दिन जांच की जाएगी। धनबाद में 15 सितंबर से जिले के संवेदनशील क्षेत्र में प्रत्येक दिन कोरोना की जांच की जाएगी। बता दें कि जिले में उनसठ क्षेत्रों की पहचान की गई है। इसमें बाघमारा के सत्रह, कलियासोल एवं धनबाद नगर निगम के आठ आठ क्षेत्र सम्मिलित हैं। इस संबंध में उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने बताया कि जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने इस क्षेत्र की पहचान संक्रमित मरीजों की संख्या, आबादी एवं सामाजिक आर्थिक दृष्टिकोण के मद्देनजर की है। सहायक पुलिसकर्मियों का दूसरा दिन भी हड़ताल जारी। राज्य के नक्सल प्रभावित जिलों में ढाई हजार सहायक पुलिसकर्मी रविवार को दूसरे दिन भी रांची के मोराबादी मैदान में स्थायीकरण की मांग को लेकर डटे रहे। बता दें कि सहायक पुलिसकर्मियों ने बताया कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं की जाएगी तब तक हम लोग मोराबादी मैदान में हड़ताल पर डटे रहेंगे। रविवार को न तो कोई पुलिस के वरीय अधिकारी और न ही सरकार की ओर से कोई अधिकारी वार्ता के लिए आया। हजारीबाग के इंदिरा गांव में मोबाइल नेटवर्क नहीं, ऑनलाइन पढ़ाई से छात्र वंचित। हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़का गांव प्रखंड का एक ऐसा गांव है जहां आज भी मोबाइल नेटवर्क सही से काम नहीं करता। ऐसी स्थिति में बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई कहां से होगी, इस बात को लेकर अभिभावक काफ़ी परेशान दिख रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर अवश्य करें। आपसे पुनः रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों के व्हाट्सएप पर अवश्य शेयर करें और साथ ही साथ आप अपना फीडबैक हमें अवश्य दें। Thank you.